सब्सक्राइब कर दो हमारे यूट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बैल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आज भी का हमारे यूट्यूट चैनल जीपी आज में बहुत सफागत है दोस्तों आज हम इस वीडियो इन आपको फाइप मार्क्स की इंपर्टन कोशन बताएगे जिनका बोड़ एकन आने का बहुत बहुत सब्सक्राइब और अगर आपको फाइप मारे वीडियो अच्छी कोशन के दिन्क देरी जिसने आपक्लिक करके डारे चि सब्वाइप मार्क से इंपर्टन कोशन जित्ते भी इंपर्टन कोशन है वह सब्तों को ईजिए लेकिन पूरी को समझ ना मरते हैं घृते हैं अगर अब समझ लोग वह वह कोशन तो अरब नहीं समझ पाओगे तो गॉर्शार में प्रैप नायगी अग क्या है आपको में आपको इसी तैय विकार उन्ला पर बार लिज पर लैंस में औ стать Jen गते हुड में वह पॉस्ट उस मिलने के लिजो हूं से पॉसिपलेट गोस पर लेंस अब देखो यह इन्होंने एक देदी situation की एक बंदा है जिसने तस्मा लगा रहा है वो कौन से टाइप का lens यूज़ करता होगा और साथ में यह भी पूच्छा है कि उसको कौन से तरीकी problem है तो इन्होंने पहले तो यह लिख दिया है ठीक है अब पहले आपको इस चीज का answer ल प्लैंस बनाना है फिर उसको आगे कैसे रेज आ रही कैसे डिफलेक्ट हो रही हो साथ को एक डाइग्रम बनाना है और दूसरा उसे में दूसरा point है तो इस आपको दिखाना है कि यह आपको same question ncrt में मिल जाएगा और अगर आपको इसका answer नहीं मिल रहा तो पीडिया फाइ का two marks का यह हो जाएगा और one marks का यह हो जाएगा और two marks का यह हो जाएगा इस तरीके से numbering divide होती है ओके दोस्तों यह तो भी छोटा question था लें कई वर क्या होता है कि आपको chemistry बड़े-बड़े question हो जैसे next question भी दिखातो हम आपको यह जैसे question second what is obligation पहला question हो गया यह question second है directly attached to the circulatory system of mother इन्होंने बोला है कि जो बच्चा फोटेस होता है उसके अपने डारेक्ट कैसे उसको खाना मिलता है at time of birth तो इन्होंने इसके आपको बताना है सारा को description करना है इसको यह हो जाएगा three marks का यह आपको मैं वह बताना चाहता हूं कि कई पर क्या होता है कि एक important point three marks दे जाता है जैसे इसके अंदर सारा कुछ यह one marks का और यह नीच वारा भी one marks का लेकिन तो यह बीच वारा जो question है यह two marks हो इसमें main main बाते तो आपको अपना समझना पर एगा कौन सा main है कौन सा ज्यादा main नहीं है तो दोस्तो question बहुत easy है यह दोनों काफी easy है ऐसे कई सर अ अब जब board exam 2 होगे तो हमें पक्का याद करें क्योंकि हमें guarantee कि हमने तो question दिए उनी टाइप के board exam पके question आएगी ओके दोस्तों और जैसे कि अब सी पार्ट इसका यह पूच्छाए कि what change occur at the time of words यह पूच्छाए कि जब photos में क्या change होता है वर्ट के टाइम पर तो यह तीनों कोश्ण बहुत easy है यह question biology का है और यह पर वाला हो गया physics का यह दोनी कोश्ण बहुत easy इसी टाप के chemistry के और सभी प्रक्राइब के 5 इसको रीड करना पड़ेगा आपको अपना आशर आ जाएगा अगर अगर आप ढंक से रीड करोगे तो अराम से आशर आजाएगा और हमें साफ फाइब मार्स को पूरा रीड करना उसके बाद में solve करना ओके दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आपको अ झाल